कि बोला चला रशे में हैं आपको शम Comput नहीं आती हैं कितने लोग लगे lucky कि इन भारत के सनातन्यों इन हिंदूों को समझाने में कितने लोग ने अपना जीवन लगा रखा है राट को सोते नहीं दिन को कोई चैन नहीं है दिन रात लगे में किसी तरह ये दुबस्तित हो जाएं किसी तरह बातों को संखे कितना हुप संसार का सुनना पड़ता है कितना कटु कितना बिरोग में हमारे लोग हो जाते हैं नहीं एक ने बहुत मेरे भाई बंदु सादू संद कथा वाचक जितने भी हैं वो देविया और रिशिका एकोटी बंदर में उनको करते हैं कि अपको फर्त नहीं पड़ता है तीन गंटे आप बैठती हैं मंदिरों में किर्थन करते हैं किर्थन तुम्हारा क्या है परभ्रम परमात्मा को गाली देना कि वह नशेड़ी नशे में चला इन अधर्मिक कूरीति असंस्कृति इनके उपर रोग लगाओ अपने कदम इस प्रतवी से टिका लो नहीं तो प्रले आप देखी रहें यह जरूरी नहीं है कि अभी हमाजल में आ रही है तो दूसरी जगा नहीं सब जगा ऐसा ही होना है घर घर में हर लोग दुखी है यह भी हमें बता है जो पुर्णे आत्मा उनके घर में ही देवत लता है ऐसे भी देवों को हम जानते हैं तो अधर्मता से हट जाए भक्ति का मतलब यह गदापी नहीं है कि तुम ने तो बिल्कुली अधर्मता मारक पकड़ लिया है भगवाने विष्णु इस्तिती कर रहे है कि हे देव परमात्मा शिवत मुस्क्रा कर कह रहे हैं कि फें चक्रपाणी है विष्णु जब आपने वर्दा ने देही दिया कि सब देवताओं पर तुम्हांरे विज्वत्र प्राप्त होगी तथा वस्तु जब आपने कही दिया, तो आपने कहें तो दिया है अब कोई तो देवता विज्यवत्र नहीं कर पाएंगे तो भगवान शिरी हरी कान पकड़ लिए कान पकड़ के बोले नहीं प्रभू मैंने तो देवों के लिए वर्दिया की देवों पर विजे प्राप्त हो आप देव नहीं, आप तो महादेव हैं, आप तो कल्यानकारी हैं प्रभो, तो परभ्रम परमात्मा हैं, आप तो हमारी महता हैं, आप हमारी पिता हैं, हे परमात्मा, तततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततत अगर कहीं पे किसी रिश्यमुनी ने बेद गरंत में शांस्त्रों में उनके लिए जो शब्द यूज की है अपनी आत्मा को गाली देते हो कि तुम्हारी तरह वह भी नशे में रहते हैं वह इश्वर है जहां किसी की बाणी और सोच नहीं जाती उनकी सत्ता वो है और सबसे बड़े शर्म की बात तो ये है कि जो ऐसा नाटी आज से नहीं हो रहा बहुत पहले से मैं सुनती आई बॉलेवर्ट के भजनों से लेकर भी बहुत कुछ तो बहुत बड़े शर्म की बात तो ये है कि हम सनातनी जो जानकार है जिनके पास सुबात का ज्यान है वो बिरुद क्यों नहीं करते है धरमता उनको तो बिरुद करना चाहिए ना उनको तो बोलना चाहिए ना सो बार मोलेंगे नहीं फार्क पड़ेगा हम 200 बार मोलेंगे कुछ फ़र्क पड़ेगा और कि जब हम 300 बार बोलेंगे तो फिर कुछ भर पड़ेंगे फिर हम को युक्ती लगाएं कि हम 400 बार भी बोलेंगे 400 बार क्या हम हज्जारों बार भी बोलेंगे कि अधर्म का साहरा चोड़ दो और विकर्म चाहिए कर लो लेकिन सत्त सनातन धर्म के जो प्रतिष्टा है उसके प्रति अनाप शनाप शब्दा वली गातर गाना इसको गाना नहीं कहते हैं यह गाई की नहीं है यह अधर्व को गा रही है बोले सत्त गुर्देव गुवान पी बोले देव देव महादेव की जैए